जब जब भी शो में कोई म्यूजिक डिरेक्टर या प्रोडियूसर आता है तो वो पल आइडल की कंटेस्टेंट के लिए सबसे बड़ा मौका होता है क्योंकि अगर शो में आए महमान को कंटेस्टेंट की परफॉर्मेंस में से कुछ भी पसंद आ गया तो उन्हें एक बड़ा डेबियो भी मिल सकता है और इसी मौके को भुनाने के लिए मंच पर आगए महमत दानिश यहां दानिश अपनी सिंगिंग नहीं बलकि अक्टिंग का हुनर दिखाने आये थे जब मंच की महमान बनी है टीवी और बॉलिवुट की क्वीन कही जाने वाली एक्ता कपूर इत्ता कपूर ने दानिश से कहा कि मैंने सुना है कि आप एक्टिंग का शौक रखते हैं ऐसा करो कि मेरी एक फिल्म थी वन सपोने टाइम इन मुंबई उसमें आजे डेवगन ने सुल्तान मिर्जा का केरेक्टर किया था तुम भी उसी का कुछ डायलोग करके दिखाओ और फिर क्या दानिश को तो मौके की जरुरत थी उन्होंने शुरू कर दिया उनके डायलोग को देखकर सारे जज़ेज हैरान रहे गए शोव में आई महमान भी दानिश की अक्टिंग से इंप्रेस हो गई अब देखना ये है कि क्या वो दानिश को किसी सीरियल या फिल्म के लिए मौका देती है या नहीं बाकि आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि आपको मौहमत दानिश की एक्टिंग और सिंगिंग कैसे लगती है आपकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं थैंक्स पर वाचिंग फर मोर अपडेट सब्सक्राइब नाउ